नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का nimi technical Classes में। UPPCL की तैयारी करने वाले सभी छात्रों के लिए UPPCL ने एक बहुत बड़ा झटका दिया है और फाइनली दोस्तों UPPCL ने भर्ती का जो टेंडर है, है ना, समूह यानी कि कैटेगरी ख और कैटेगरी ग के अंतर्गत जितनी भी सीधी भर्तियां निकाली जाती हैं, जिन जिन पोस्टों के लिए निकाली जाती हैं, फाइनली दोस्तों UPPCL ने उन भर्तियों का जो टेंडर है वो किसी और के हाथ में पकड़ा दिया है, है ना। तो ये टेंडर जो है ये किसके हाथ में दिया है, यानी कि ओवरऑल जो भर्ती का कंट्रोलिंग है ये अब UPPCL पहले खुद करती थी, अब उसको किसी और को सौंप दिया गया है। तो उसी के रेफरेंस में एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है जो कि आजकल बहुत ज़्यादा फैल भी रहा है। तो क्या वो ऑफिशियल है या फिर अनऑफिशियल है, क्या वो कहीं फेक तो नहीं है? क्योंकि आज के टाइम पे फेक न्यूज़ को भी दोस्तों वायरल होने में टाइम नहीं लगता है ना। तो देखते हैं क्या है माजरा, जानिए सटीक और संपूर्ण जानकारी। और UPPCL से रिगार्डिंग और Railway या फिर ITI से संबंधित जितने भी भर्तियां निकाली जाती हैं इन सभी के बारे में अगर आप सटीक न्यूज़ और सबसे पहले देखना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को पूरे विश्वास के साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं। देखिए ये है वो न्यूज़ है ना, इस न्यूज़ को मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। ये UPPCL के द्वारा निकाला गया न्यूज़ है, है ना। अब यहाँ पर कुछ छात्रों का कहना है कि सर यहाँ पर जो है ये 7 अप्रैल 24 को ही इसको निकाला गया था और यहाँ पर लिखा है कि 7 अगस्त 24, इसके बारे में क्या माजरा है वो बताइए। तो देखिए यहाँ पर जो सिग्नेचर किया गया है यानी कि 7 अप्रैल को इसको मंजूरी दे दिया गया था, यानी कि पूरी तरह से हैंडओवर जो है वो कर दिया गया था। लेकिन इसको जो रिलीज़ किया गया है वो 7 अगस्त को रिलीज़ किया गया है इस नोटिस को। तो ये पूरी तरह से ऑफिशियल है, ये फेक नहीं है, है ना। आपको इसको मानना पड़ेगा, विश्वास करना होगा। अब आइए देखते हैं कि किस प्रकार से इसमें बदलाव किए जा रहे हैं भर्तियों में। यहाँ पर लिखा हुआ उत्तर प्रदेश शासन द्वारा समूह ख एवं ग के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती की कार्रवाई शीघ्रता से सुनिश्चित की जाने हेतु सीधी भर्ती की रिक्तियों का अधियाचन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग एवं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा आयोग को ऑनलाइन प्रेषित किए जाने हेतु ई अधियाचन पोर्टल विकसित किया गया है। यानी कि जो वर्ग ख और वर्ग ग के अंतर्गत जो जो भी सीधी भर्ती निकाली जाती है अब उसको हैंड ओवर कर दिया गया है UPSSSC और UPPSC को। अब बात यहाँ पर यह है कि UPSSSC और UPPSC का अगर हम पिछला फीडबैक देखें तो ये किस प्रकार से काम करती है, है ना। UPPCL में जो भी भर्तियां अब आने वाली हैं उसको कौन देखेगा, UPSSSC और UPPSC। अब हमें UPSSSC और UPPSC से किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इनके प्रोसेस से दिक्कत है। आप ध्यान दीजिएगा, वर्ष 2016 में जो UPPCL में JE की भर्ती आई थी, है ना, इसका प्रोसेस इन्होंने इतना डिले कर दिया था कि 2023-2024 के राउंड में इस भर्ती को इन्होंने क्लियर किया। और वर्ष जो 2018 में JE की भर्ती आई थी UPPCL में, उसका भी एग्ज़ाम UPSSSC ने ही करवाया था। तो देखिए अभी वर्ष 2024 में उसका जो है फाइनल जो है उस भर्ती का प्रोसेस डिक्लेयर किया गया है। तो इतना डिले चलते हैं, इतना डिले चलता है इन डिपार्टमेंट का काम। तो अगर अब जो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट निकाली जाएगी समूह ख और समूह ग की, तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये डिले इन भर्तियों में देखने को आपको मिल सकता है, क्योंकि जिनका काम दोस्तों इतना डिले चलता है, है ना, वो हर भर्ती में इतना ही डिले करके चलेंगे। तो दोस्तों कहीं ना कहीं देखिए जो छात्र हैं ये निराश हैं UPPCL के इस फैसले से, UPPCL के इस ये जो इनका फाइनल फैसला है। तो हमें ऐसा लगता है कि ये जो इनका फैसला है ये फैसला पूरी तरह से रद्द हो जाए तो हमें दोस्तों एक बहुत बड़ी उम्मीद की किरण हमारे लिए जग सकती है, है ना। तो क्या आप खुश हैं इनके फैसले से या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। लेकिन भाई मैं तो खुश नहीं हूँ, है ना। मुझे UPSSSC और UPPSC का नाम सुनते ही दोस्तों वही वाला दिन याद आता है कि कहीं ये भर्ती फिर से अब 5 वर्ष में तो नहीं निकलेगी, क्योंकि इनका जो काम करने का जो तरीका है ना वो इतना स्लो है, बिल्कुल कछुए की चाल ये चलते हैं और एक भर्ती को फाइनल करने में दोस्तों कम से कम 4 से 5 साल ये लगा देते हैं, है ना। और दूसरी बड़ी बात ये है कि ये जो UPSSSC और UPPSC होते हैं ये PET भी करवाते हैं, तो क्या PET लागू होगा इसमें या फिर नहीं? तो एक बात तो ध्यान रख लीजिए, अगर इन केस UPSSSC और UPPSC के हाथ में वाकई में UPPCL ने अपने इस भर्ती को सौंप रखा है तो फिर PET 100% लागू होगा, है ना। तो अब बात यहाँ पर यह आती है कि अगर यहाँ पर यह भी लिखा हुआ रिक्त पदों पर भर्ती की कार्रवाई शीघ्रता से सुनिश्चित किया जाए, है ना। इसके लिए इन्होंने एक ऑनलाइन पोर्टल भी तैयार कर लिया है, वेबसाइट भी तैयार कर लिया है। तो अगर ये भर्ती तुरंत निकालते हैं तो दोस्तों अगर PET लागू होगा तो यहाँ तो 50% से भी ज़्यादा छात्र जो हैं ये आउट हो जाएंगे, बाहर हो जाएंगे, क्योंकि PET किसी ने किया ही नहीं है। सबको पता है कि UPPCL में जाना है तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट आती है, यहाँ PET VT का कोई लफड़ा होता नहीं है, तो किसी ने PET करा नहीं है, तो आधा से ज़्यादा छात्र जो है इससे बाहर हो जाएंगे, वंचित हो जाएंगे। अगर बाय the way अगर ये PET करवाती है, अभी 2024 का PET तो नहीं करवाया नहीं है, अगर PET ये करवाते हैं तो फिर दोस्तों ये भर्ती 1 साल का डिले होगा, कोई ज़रूरी नहीं 1 साल का ही, इससे ज़्यादा भी डिले हो सकती है, है ना। तो ये सारा माजरा है देखिए। और अगर PET लागू होता है या फिर ये जो UPSSSC के हैंडओवर में अगर ये आ गया, काम आ ही गया समझिए, तो फिर टोटल एग्जाम का प्रोसेस चेंज हो जाएगा, सिलेबस चेंज हो जाएगी, एग्जाम पैटर्न्स चेंज हो जाएगा, है ना। एग्जाम पैटर्न्स तो क्या, जो आपका टेक्निकल है टेक्निकल तो वही रहेगा, लेकिन जो नॉन टेक है UPSSSC UPPSC का नॉन टेक अलग रहता है, है ना। तो आपको दोस्तों एक नया सिलेबस देखने को मिलेगा, है ना, नए तरीके से आपको तैयारी करना शुरू करना होगा। तो यही है दोस्तों मामला। UPPCL ने एक बहुत बड़ा झटका दिया है उन तमाम छात्रों के लिए जिन्होंने इसकी तैयारी दोस्तों बड़े ही उम्मीद के साथ करते हैं कि भाई अगर हम थोड़ा सा मेहनत कर लेंगे तो UPPCL में हमारा होना ही होना है। तो आप मतलब इनके इस फैसले से खुश हैं या फिर ना खुश हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखेगा। लेकिन भाई मैं तो बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ। मैं चाहता हूँ कि इनका ये फैसला पूरी तरह से कैंसिल हो जाए, रद्द हो जाना चाहिए, ठीक है ना। यही वो न्यूज़ था जो मैं आप सभी को देना चाहता था दोस्तों। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं आप सभी के लिए एक सटीक और सही न्यूज़ आपको दे पाया। वीडियो को शेयर कीजिएगा और कंप्लीट वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. Okay, bye bye.